इस वीडियो में हम प्रकृति कक्षा पाँच के पाठ तीन गौरव पुरस्कार, इस पाठ को विस्तार से समझेंगे। आप इस वीडियो को देखने के बाद इस पाठ के बारे में सभी महत्वपूर्ण बातों को समझ जाएंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि ये जो पाठ है गौरव पुरस्कार, इसका मुख्य विषय क्या है। देखिए, ये खेल और खेल भावना को लेकर लिखा गया पाठ है। इसका मुख्य विषय है खेल और खेल भावना। जब आप इस पाठ को पढ़ लेंगे तो आपको इतनी चीज़ें समझ आएंगी कि शारीरिक एवं मानसिक विकास के लिए खेल का क्या महत्व होता है। विभिन्न प्रकार के खेलों के बारे में आप समझ जाएंगे। इंडोर और आउटडोर गेम्स क्या होते हैं। खेल में बालक बालिका की समान भागीदारी होती है, इन बातों को भी आप समझ जाएंगे। खेल में खेल में खेल एवं टीम भावना का महत्व होता है। स्थानीय स्तर के विभिन्न खेलों का परिचय इसमें आप समझेंगे। राष्ट्रीय स्तर के खेल एवं उनसे संबंधित विभिन्न खिलाड़ियों का सामान्य परिचय भी इसमें दिया गया है। खेलों में अभ्यास का महत्व, स्थानीय खेलों का बदलता स्वरूप आदि बातों को आप इस पाठ में समझेंगे। अगर आप खेल में हार जाते हैं और अगर आप खेल में जीत जाते हैं तो आपकी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए, उसको भी आप इस पाठ में समझेंगे। तो शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। दिसंबर माह के प्रथम सप्ताह में विद्यालय की वार्षिक खेल कूद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रत्येक कक्षा के बालक बालिकाओं ने अपने अपने मनपसंद खेलों में भाग लिया। खेल कूद के अंतिम दिन सपा समापन समारोह में पुरस्कार वितरण का कार्यक्रम चल रहा था। खेल कूद के साथ ही विद्यालय की अन्य गतिविधियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए गौरव पुरस्कार प्राप्त करने वाले बच्चे के नाम की घोषणा होने वाली थी। हर बार की तरह इस बार भी शादमा के नाम की चर्चा थी, क्योंकि शादमा को हर बार पुरस्कार मिलता था, तो शादमा भी सोच रही थी कि इस बार भी पुरस्कार उसी को मिलेगा और सभी बच्चे यही सोच रहे थे कि इस बार भी शादमा को ही पुरस्कार मिलेगा। तो आगे क्या होता है, मंच पर प्रधान अध्यापक ने मुख्य अतिथि को पुरस्कार पाने के लिए पाने वाले बच्चे का नाम लिखा कागज़ दिया और माइक पर उसका नाम बताने का अनुरोध किया। मुख्य अतिथि माइक के पास खड़े हुए बच्चों में सुगबुगाहट होने लगी कि किसका नाम बुलाया जाएगा। तभी माइक पर मुख्य अतिथि ने मधु के नाम की घोषणा की। तालियों की गड़गड़ाहट के बीच मधु ने मुख्य अतिथि से पुरस्कार ग्रहण किया। शादमा को अपने नाम की घोषणा का इंतजार था, किंतु मधु के नाम की घोषणा के बाद उसका मन उदास हो गया। मधु के सा, साथियों ने खुशी से मधु को चारों तरफ से बधाई देने के लिए घेर लिया। शादमा उन्हें दूर से देखकर दुखी हो रही थी। तो इन पंक्तियों में जो अभी तक हमने पढ़ा, यहाँ पर क्या बताया गया है, देखिए इस बार शादमा तो सोच रही थी कि उसी का नाम बोला जाएगा, लेकिन इस बार मधु का नाम बोल दिया जाता है। तो शादमा दुखी हो रही है, मधु खुश हो रही है। तो ऐसा नहीं होता कि हर बार एक ही बच्चा जीतता चला जाए, एक ही बच्चे को पुरस्कार मिलता चला जाए। अगर ऐसा होगा तो बाकी बच्चों के अंदर हीन भावना पनपने लगेगी, हीन भावना विकसित हो जाएगी, फिर उनका नंबर तो कभी आएगा ही नहीं। इसलिए ऐसा कभी नहीं होता है कि सिर्फ एक ही बच्चे को पुरस्कार मिले, पुरस्कार तो किसी को भी मिल सकता है। इसलिए हमें सबको ईमानदारी से बराबर मेहनत करनी चाहिए। फिर आगे क्या होता है, कार्यक्रम समाप्त होने के बाद ही शादमा बुझे मन से घर पहुंची, क्योंकि शादमा का नाम तो बोला नहीं, तो शादमा का मन उदास हो रहा था, वो दुखी हो रही थी। तो वो दुखी जब हो रही थी तो वो फिर अपने घर पहुंचती है जब कार्यक्रम समाप्त हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, और माँ की गोद में सिर रख कर सुबकते हुए सारी बातें बताई। उसने अपनी माँ को सारी बात बताई। माँ ने शादमा को अपने पास बिठाया और बोली, इसमें दुखी होने की कोई बात नहीं है, हर बार एक ही व्यक्ति जीते यह ज़रूरी नहीं है। हमें यह भी याद रखना चाहिए कि हर बार एक ही व्यक्ति जीतता रहे ऐसा तो कभी हो नहीं सकता। कभी ना कभी ऐसा भी होगा कि आज अगर एक व्यक्ति जीता है, कल को दूसरा व्यक्ति जीत सकता है। तो ऐसा कभी नहीं होता कि एक ही व्यक्ति जीते और हमेशा उसी को इनाम, उसी को पुरस्कार मिलता रहे। पुरस्कार भी बदलता रहता है। अपने अपने प्रदर्शन के आधार पर व्यक्ति जीतता या हारता है। तुम्हें विचार करना चाहिए कि तुम्हारे प्रदर्शन में कमी क्यों आई। तुम्हें इस बात के लिए दुखी नहीं होना चाहिए कि तुम्हें इस बार पुरस्कार नहीं मिला, बल्कि तुम्हें इस बात के लिए विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए कि तुम्हारा प्रदर्शन इस बार पहले प्रदर्शन की तुलना में ख़राब क्यों हुआ, क्या बात ऐसी रह गई। मुझे लगा कि हर बार तो मैं ही जीतती हूँ, इस बार भी जीत जाऊँगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैंने खेल का समय भी पढ़ाई में लगाया, किंतु परीक्षाओं में भी मुझे अच्छे अंक नहीं मिले। ऐसा क्यों हुआ माँ? शादमा ने माँ की ओर देखकर पूछा। तो शादमा कर क्या रही थी, उसे ये विश्वास हो रहा था कि हर बार वही जीतती है तो इस बार भी वही जीत जाएगी। जो समय खेलने का था वो उसमें खेलने नहीं गई, बल्कि उसमें भी उसने पढ़ाई की। लेकिन हुआ क्या, पढ़ाई कर की तो उसने, लेकिन परीक्षाओं में भी उसे अच्छे अंक नहीं मिले। तो ऐसा क्यों हुआ, शादमा अपनी माँ से पूछती है। अब इतना तो आप समझ गए होंगे, इन पंक्तियों में यहाँ पर शादमा और मधु की बात हुई है। मधु को खुशी हो रही है, मधु लेकिन सोच नहीं रही थी कि इस बार उसे पुरस्कार मिल जाएगा। पुरस्कार तो शादमा को ही मिलता है, तो सब बच्चे यही सोच रहे थे कि शादमा को ही इस बार भी पुरस्कार मिलेगा। लेकिन होता क्या है, मधु के नाम की घोषणा होती है और शादमा उदास हो जाती है। तो शादमा दुखी है, अपनी माँ से बताती है कि इस बार उसे पुरस्कार नहीं मिला। तो शादमा की माँ उसे समझा रही है कि ऐसा नहीं है कि हर बार एक ही व्यक्ति जीते, अपने अपने प्रदर्शन के आधार पर व्यक्ति जीत लेता है या हार जाता है। तो ऐसा सादमा की माँ उसे कहती है कि अब तुम्हें ये विचार करना चाहिए कि तुम्हारे प्रदर्शन में कमी क्यों आई। अब आगे बात करते हैं इसी पार्ट में। शरीर स्वस्थ होता है तो मस्तिष्क भी स्वस्थ रहता है। शादमा की माँ उसे समझाती है, शरीर स्वस्थ होता है तो मस्तिष्क भी स्वस्थ रहता है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए खेल और व्यायाम की आवश्यकता होती है। शादमा की माँ उसे कहती है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए खेल और व्यायाम की आवश्यकता होती है। पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद मनुष्य के सर्वांगीण विकास में सहायक होते हैं, माँ ने शादमा को बताया। शादमा की माँ उसे ये सब चीज़ें बताती हैं। फिर आगे इस पाठ में बताया जाता है, लेकिन माँ हम हाथ पैर द्वारा खेलते हैं। शादमा कहती है, लेकिन माँ हम हाथ पैर द्वारा खेलते हैं, इसका मस्तिष्क के स्वास्थ्य पर कैसे प्रभाव पड़ सकता है? शादमा ने आश्चर्यचकित होते हुए अपनी माँ से पूछा। वो अपनी माँ से पूछती हैं कि हम तो हाथ पैर से खेलते हैं, तो फिर इसका मस्तिष्क के स्वास्थ्य से क्या लेना देना है? शादमा की बात सुनकर माँ मुस्कुराकर बोली, जब तुम क्रिकेट खेलती हो तब तुमने देखा होगा कि गेंद को पकड़ने के लिए हाथ को बढ़ाते समय यह भी सोचना पड़ता है कि गेंद को आगे बढ़कर पकड़ पाएंगे या पीछे हटकर, या अन्य किस तरीके से गेंद को पकड़ पाएंगे। यह संकेत हमें मस्तिष्क से ही तो मिलता है और उसी के अनुसार हम गेंद को पकड़ पाते हैं। किसी।